तो चलिए आज हम बात करते हैं डोमेन नेम सिस्टम के बारे में। हमने पहले भी DNS के बारे में बात किया है और हमने ये देखा था कि कोई एक डोमेन नेम जो होगा उसका अगर आईपी एड्रेस निकालना है आपको तो आप DNS यूज़ करोगे। उस वो डिटेल में कैसे काम करता है इस वीडियो में हम देखेंगे। जो लोग होते हैं उनके बहुत सारे आइडेंटिफायर्स होते हैं, जैसे कि उनका नाम, passport number, Aadhaar number, PAN number, ऐसे बहुत सारे चीज़ें उनके आइडेंटिफायर्स हैं। अगर किसी का बस नाम मुझे पता है तो मैं उनको एक चिट्ठी नहीं लिख सकता। एक नाम के साथ साथ मुझे उनका एड्रेस भी चाहिए। एड्रेस में एक जिप कोड या तो पिन कोड होना ज़रूरी है। तो बस उसी तरह से इंटरनेट पे जो होस्ट्स होते हैं, जैसे कि आपका कंप्यूटर हो गया, कोई सर्वर है, राउटर्स हैं बीच में, उन सबके पास एक या एक से ज़्यादा आईपी एड्रेसेस होते हैं और उनका एक होस्ट नेम भी होता है जो कि एक ह्यूमन रीडेबल नेम है। जैसे कि ये हो गया C S dot U mass dot E D U, ये कोई एक यूनिवर्सिटी का डोमेन नेम है। तो अगर हमको कोई एक होस्ट के पास एक पैकेट भेजना है तो हम बस ये C S dot U mass dot E D U use करके उनको पैकेट नहीं भेज सकते। हमको ये पता लगाने की ज़रूरत है कि ये जो C S dot U mass dot E D U है इसका I P address क्या है, और ये जो होस्ट नेम से I P address का जो मैपिंग है ये डोमेन नेम सिस्टम मेंटेन करता है। एक डिस्ट्रीब्यूटेड डेटाबेस में दुनिया भर में से करोड़ों, there are billions of host names and it will be very difficult, बहुत मुश्किल होगा कि एक सिंगल डायरेक्टरी में हम सारे होस्ट नेम्स और उनके आईपी एड्रेसेस का मैपिंग रखें। तो ये एक डिस्ट्रीब्यूटेड डेटाबेस है, हम आगे जाके देखेंगे कि ये ऐसे एक हायरार्की में सजा हुआ है, वो हम आगे जाके देखेंगे। ये एक एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल है, क्योंकि एप्लीकेशन लेयर में जब मैसेजेस बनाता है कोई एप्लीकेशन, मान लीजिए आपका ब्राउज़र है, वो एक एच टी टी पी मैसेज बनाना चाहता है, एक एच टी टी पी रिक्वेस्ट बनाना चाहता है किसी एक यू आर एल के लिए, और यू आर एल का जो पहला वाला हिस्सा है वो है होस्ट नेम। तो उस होस्ट नेम का आईपी एड्रेस पता लगना बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो नीचे जाके उसका आईपी पैकेट बन नहीं पाएगा। तो ये एक एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल है जिस जिसको कोई एक डोमेन नेम का आईपी एड्रेस चाहिए और बाकी बहुत सारे चीज़ें डोमेन नेम सिस्टम आपको निकाल के देता है, तो वो सब कुछ अगर आपको चाहिए तो आप DNS यूज़ कर सकते हैं एप्लीकेशन लेयर में।
चलिए देखते हैं कि DNS हमको क्या-क्या सर्विसेज देता है। एक तो हो गया आपके पास एक होस्ट नेम है, आपको आईपी चाहिए तो वो ट्रांसलेट करके आपको देगा। वो होस्ट एलियसिंग भी करता है। अगर एक होस्ट नेम है, इसका मतलब ये नहीं है कि तुरंत आपको उसका आईपी एड्रेस मिल जाएगा। DNS आपको ये बता सकता है कि देखो ये जो होस्ट नेम है इसका और एक नाम भी है, एलियस है, जो कि है ये। आपको मेल सर्वर्स का जो एड्रेस होता है वो भी DNS से मिलता है। अगर आप मेल लिखते हैं कि, um, कोई भी example at the rate Gmail dot com, तो इसमें जो जी मेल डॉट कॉम हो गया ये एक होस्ट नेम हो गया, जैसे होस्ट नेम जैसे दिखता है जी मेल डॉट कॉम। तो अब जाके अगर पूछेंगे कि मुझे ये जी मेल डॉट कॉम का MX record, mail exchanger record चाहिए, ये एक DNS रिकॉर्ड होता है, आगे जाके हम देखेंगे, तो आपको वो DNS बोल सकता है कि देखो अगर जी मेल डॉट कॉम को, कोई भी जी मेल डॉट कॉम को तुम मेल भेज रहे हो तो ये है उस कंप्यूटर का नाम जो कि मेल्स एक्सेप्ट करेगा। बस तुम ये कंप्यूटर के पास जाओ और अपना मेल डिपॉजिट कर दो उधर। तो वो भी DNS हमको देता है। DNS हमको लोड डिस्ट्रीब्यूशन भी देता है। वो कैसे करता है कि अगर मैं बोलूँ कि गूगल डॉट कॉम, तो हमेशा से अगर वो एक ही आईपी एड्रेस सबको दुनिया भर में देगा तो वो आईपी एड्रेस पे जो सर्वर चल रहा है वो सर्वर ओवरलोडेड हो जाएगा, क्योंकि hundreds of millions of requests would be coming every second. तो इसमें DNS क्या कर सकता है? DNS अलग-अलग आईपी एड्रेसेस दे सकता है गूगल डॉट कॉम के लिए। एक बार किसी ने पूछा तो ये आईपी एड्रेस दे दिया, अगले बार किसी ने पूछा तो और एक आईपी एड्रेस दे दिया। ऐसे करते करते वो क्या करेगा, मान लीजिए उसके पास 10-15 आईपी एड्रेसेस हैं, तो वो राउंड रॉबिन में वो आईपी एड्रेसेस दे रहा है लोगों को। तो लोड भी जो है वो राउंड रॉबिन में डिस्ट्रीब्यूटेड होके जाएगा ये सारे सर्वरों के पास। तो लोड डिस्ट्रीब्यूशन भी DNS कर सकता है। हमने पहले देखा कि जो DNS होता है वो डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, मतलब वो सेंट्रलाइज्ड नहीं है। तो ये सेंट्रलाइज्ड क्यों नहीं है? क्योंकि अगर सेंट्रलाइज्ड होता तो एक सिंगल पॉइंट पे फेलियर आ जाता, वो एक डायरेक्टरी और वो एक सर्वर, या मान लीजिए चार पाँच अलग-अलग सर्वर्स हैं जिनके पास पूरा एग्जैक्ट सेम इंफॉर्मेशन है, कोई एक या दो सर्वर अगर खराब हो जाता तो वो एक सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर हो जाता और पूरा इंटरनेट बंद हो जाता। अगर कोई एक सर्वर DNS हैंडल कर रहा होता तो उसके पास जो ट्रैफिक का वॉल्यूम होता वो बहुत ज़्यादा होता और वो हमेशा उसको मैनेज नहीं कर पाता। अगर वो डिस्ट्रीब्यूटेड रहे तो वो जो रिक्वेस्ट होंगे वो घुल मिल के डिस्ट्रीब्यूटेड होके इन सारे सर्वर्स के पास जाएँगे।
अगर मेरे पास एक बड़ा सा ऑर्गेनाइजेशन है और मुझे अपने खुद के कंप्यूटर्स के host name to IP conversion करना है, लेकिन ये डेटाबेस अगर बहुत दूर जाके कहीं पे बैठा हुआ है, मतलब मान लीजिए अगर मान लीजिए यूएस में है और मैं यहाँ पे भुवनेश्वर में हूँ और यहाँ पे जो ऑर्गेनाइजेशन है यहाँ का host name to IP address का कन्वर्शन मैं करना चाहता हूँ, लेकिन मुझे सारे रिक्वेस्ट को यूएस भेजना पड़ रहा है। अगर मेरे पास यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड एक छोटा सा लोकल सर्वर होता जो बस मेरे ऑर्गेनाइजेशन के रिक्वेस्ट को सेटिस्फाई कर पाता तो वो बहुत ज़्यादा फास्ट होता है। गूगल के लिए शायद हम यूएस तक जाते आईपी निकालने के लिए, लेकिन हमारे लोकल कन्वर्शंस के लिए लोकल सर्वर्स जो यहाँ पे है उनका DNS सर्विसेज हमको निकालने के लिए बहुत ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और चौथा जो हो गया वो हो गया मेंटेनेंस। मेंटेनेंस तो लगेगा ही, अगर एक सेंट्रलाइज्ड डेटाबेस है तो उसको मेंटेन करना बहुत मुश्किल है। और एक चीज़ जो आप यहाँ पे देखेंगे कि ये जो कॉमकास्ट के DNS सर्वर्स हैं, तो अकामाई के DNS सर्वर्स हैं, वो एक एक दिन में trillions of DNS queries handle करता है। इतने सारे DNS क्वेरीज हैंडल कर पाना कोई इजी बात नहीं है। यहाँ पे 600 बिलियन इटसेल्फ हमको ये बता रहा है कि every human being is almost going for about nine to ten, sorry about 100 queries per day, 100, because we have about 7 billion people or 8 billion people, and you multiply that by around uh, um, 100, you know, you, you'd get to the ballpark of around 600, right? Or, or maybe a little bit less, right? 80, 90 or 100 queries per day is what you will be getting. So, और 2.2 ट्रिलियन जो हो गया वो तो उसका फिर 3 गुना हो गया। मतलब हर कोई अगर मान लो अराउंड 250 से 300 क्वेरीज अगर करे every human being, then you will be getting these many queries. तो, तो you can think of how difficult it can get for servers, um, to handle so many requests. So that is why it is better to keep DNS centralized. तो इसमें हम देखेंगे कि DNS कैसे एक डिस्ट्रीब्यूटेड और एक हायरार्किकल डेटाबेस है। तो क्या होता है कि कुछ गिने चुने रूट DNS सर्वर्स होते हैं, ये कुछ तेरह चौदह डिफरेंट काइंड्स के होते हैं और इनके रेप्लिकास बहुत सारे जगह पे हैं। तो ओवरऑल कुछ 200 या 300 ऐसे सर्वर्स हैं पूरे दुनिया भर में जिनको कि हम रूट DNS सर्वर्स बोलते हैं। इनका जो आईपी एड्रेस होता है, और, और ये, ये बहुत ध्यान देने वाली बात है कि इनका जो आईपी एड्रेसेस है ये हमारे कंप्यूटर्स के अंदर हार्ड कोडेड रहता है।
किसी ना किसी का तो आईपी एड्रेस हमारे पास होना ज़रूरी है, नहीं तो हर बार हम फिर रूट सर्वर के लिए अगर हम फिर उसका आईपी निकालने के लिए बैठ के तो रूट के ऊपर कोई है नहीं। तो इसीलिए जो रूट का जो जो आईपी एड्रेस है, जो DNS सर्वर्स रूट पे है, उनका जो आईपी एड्रेस है वो हमारे कंप्यूटर्स के अंदर होता है, वो इतना फ्रिक्वेंटली चेंज नहीं होता। तो इसीलिए हम उसको कंप्यूटर के अंदर ही ऑपरेटिंग सिस्टम उसको सेफली स्टोर करके रखता है कि अगर ज़रूरत पड़े तो हम उनके पास डायरेक्टली जा सकते हैं आईपी एड्रेस उनका यूज़ करके। उनका कोई अलग से होस्ट नेम हम रखते नहीं है, उसको फिर हम आईपी में कन्वर्ट अलग से करते नहीं है, वो आईपी एड्रेस हमारे पास ऑलरेडी कंप्यूटर के अंदर ही पड़ा है। तो रूट सर्वर्स के पास जब कोई रिक्वेस्ट जाता है कि चलो मुझे W W W dot Amazon dot com का मुझे आईपी एड्रेस चाहिए, तो यूजुअली क्या होता है कि वो हमें बस बताता है कि डॉट कॉम के नेम सर्वर्स कौन सा है, ये जो डॉट कॉम है उनको हैंडल कौन से कौन से नेम सर्वर्स करते हैं। तो फिर हम क्या करेंगे, हम जाएँगे ये डॉट कॉम वाले DNS सर्वर के पास और पूछेंगे कि चलो हमें W W W dot Amazon dot com का एड्रेस दो। वो बोलेगा देखो मुझे अमेज़न डॉट कॉम कौन हैंडल करता है, उसका जो अथॉरिटेटिव DNS सर्वर है उसका एड्रेस मुझे पता है, तुम उसके पास जाओ। तो हम उसके पास जाएँगे। ये अथॉरिटेटिव DNS सर्वर्स क्या हो गए, चलो पहले थोड़ा बात करते हैं कि अगर तुम कोई डोमेन नेम खरीदते हो, मुझे पता है कि बहुत सारे लोग जो सुन रहे हैं इसको, उन्होंने कभी ना कभी डोमेन नेम खरीदा होगा। जैसे मेरे पास है ज्योति प्रकाश डॉट ओ आर जी, बाकी लोगों के पास उनके कंपनी के हिसाब से, उनके नाम के हिसाब से उन्होंने अपने चहीते डोमेन नेम्स खरीदे होंगे। अगर कोई डॉट कॉम डोमेन नेम खरीदता है तो कोई एक वो रजिस्ट्रार के पास जाता है जो कि डॉट कॉम को हैंडल करता है, जैसे कि गो डैडी हो गया, उनके पास जाके आप डोमेन नेम खरीदते हो, उनको एक फीस देते हो, depends on the popularity of the domain. एक बार आपने वो डोमेन नेम खरीद लिया तो आपको फिर बताना पड़ता है रजिस्ट्रार को कि ये डोमेन नेम के जो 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 DNS सर्विसेज हैं वो कौन प्रोवाइड करेगा। जो भी प्रोवाइड करे वो जो सर्वर्स के जो होस्ट नेम्स होते हैं, है ना, वो आपको देना पड़ेगा रजिस्ट्रार को। तो रजिस्ट्रार क्या करेगा, अपने रजिस्ट्री में ये लिख के रखेगा कि कल से अगर कोई भी आए और पूछे कि ये dot com, Amazon dot com मान लो आपने अमेजॉन डॉट कॉम खरीदा है और अमेजॉन डॉट कॉम के बारे में कोई भी आके पूछे तो उनको रीडायरेक्ट करना ये अथॉरिटेटिव DNS सर्वर्स को।
ये ऑथराइज्ड है, जिस किसी ने भी ये डोमेन नेम खरीदा है उसने मुझे ये बोला है कि कल से बस कोई भी अगर रिक्वेस्ट आए तो ये जो अथॉरिटेटिव DNS सर्वर्स हैं, यहाँ पे देखिए, ये मैंने गोल किया है यहाँ पे, इनके पास उनको भेजो। इसीलिए उनका नाम होता है अथॉरिटेटिव DNS सर्वर्स। खरीदने के टाइम हम ही बताते हैं, जो ओनर होता है डो, डोमेन का, वो बताता है कि देखो ये मेरा डोमेन हो गया, कोई भी अगर नेम रिक्वेस्ट आए, DNS का रिक्वेस्ट आए कि ये है आईपी एड्रेस चाहिए या MX रिकॉर्ड चाहिए या कुछ भी चाहिए, तो ये सर्वर्स के पास उनको भेजो। ये मैं आपको बता के रख रहा हूँ, रजिस्ट्रार को हम बता के रखते हैं। तो रजिस्ट्रार क्या करता है, फिर जो डॉट कॉम जो DNS सर्वर्स हैंडल करते हैं, जो कि हो गए ये वाले सर्वर्स, उनमें जाके वो इंफॉर्मेशन वो लिख के रख देता है कि अमेज़न डॉट कॉम ये हो गए उनके अथॉरिटेटिव नेम सर्वर्स। कोई भी रिक्वेस्ट आए तो redirect them to those set of servers. तो अभी हम क्या हो गया, हम रूट के पास गए, रूट ने हमको बताया कि देखो डॉट कॉम जो हैंडल करते हैं जो DNS सर्वर्स, वो, वो हो गए ये कुछ चार पांच दे देगा वो। We can select one of them and go to one of them and ask Amazon dot com का कुछ पता है, बोलेगा ठीक है, ये है उनके अथॉरिटेटिव DNS सर्वर्स, उनके पास जाओ। हम कोई एक के पास जाएंगे, बोलेंगे अच्छा डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, ये देखिए हम राइट से लेफ्ट जा रहे हैं, पहले हमने कॉम का देखा, फिर अमेजोन का देखा, अभी हम डब्ल्यू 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 सब डोमेन का देख रहे हैं। W W W Amazon dot com का एक सब डोमेन है, एक सब डोमेन। अच्छा, W W W dot Amazon dot com का I P address तुम्हारे पास है? बोलेगा हाँ मेरे पास है। अगर है तो वो तुरंत निकाल के आपको उसका I P address दे देगा, नहीं तो वो ये भी बोल सकता है कि देखो आगे जाके इसके पास मैं तुमको फिर से रीडायरेक्ट कर रहा हूँ, ये है एक सेट ऑफ नेम सर्वर्स जो कि मेरे निगरानी में है और तुम जाके इनको पूछ सकते हो। देखो बिल्कुल यही हो रहा है, हम रूट के पास गए, फिर उसने हमको डॉट कॉम का बताया, फिर डॉट कॉम से हमको मिला अमेजॉन डॉट कॉम का DNS सर्वर जो कि अथॉरिटेटिव DNS सर्वर है, वहाँ से हमको मिला W W W dot Amazon dot com का आईपी एड्रेस। यहाँ पे बस मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ दिखाना चाहता हूँ कि जो रूट नेम सर्वर्स हैं वो thirteen logical root name servers हैं, बस उससे ज़्यादा चाहिए नहीं हमको, लेकिन ये रेप्लिकेटेड है। ये कुछ यूएस में ही कुछ 200 सर्वर्स हैं, इंडिया में भी आप देख सकते हो कि बहुत सारे सर्वर्स यहाँ पे हैं क्योंकि ये वाला कलर भी उसमें है। और the Internet Corporation for Assigned Names and Numbers, ये जो संस्था है, ये जो कॉरपोरेशन है I can बोल के, वो रूट DNS को मैनेज करता है। कौन सा सर्वर कहाँ पे रहेगा, सर्वर का आईपी एड्रेस क्या है, सबको बताता रहता है कि ये है इसका रूट नेम सर्वर का आईपी एड्रेस। और ये जो कॉरपोरेशन है ये बहुत कुछ और भी करता है, तो आप जाके इंटरनेट पे देख सकते हैं। चलिए रूट का तो बात हो गया, अभी देखते हैं कि टॉप लेवल डोमेन्स क्या है। टॉप लेवल डोमेन्स हो गया जैसे कि आपका dot com, dot O R G, dot E D U, dot net, ये कोई भी जो चीज़ें हैं ये सारे टॉप लेवल डोमेन्स हैं, जो कि एक डोमेन नेम के सबसे बाएँ तरफ, सॉरी सबसे राइट साइड, सबसे दाएँ तरफ जो आते हैं, the right most side, right, so that is the top level domain. And each of those top level domains, they have registries, you know, which will sell you a domain name from that top level domain. और एक बार आपने उसको खरीद लिया, उसके बाद फिर आप उसको कॉन्फ़िगर कर सकते हैं कि चलो ये जो नेम सर्वर्स हैं ये मेरे रिक्वेस्ट्स को हैंडल करेंगे, नहीं तो you can use a DNS service like Google, Cloudflare, Digital Ocean. जैसे आपको अगर नहीं चाहिए कि आपने अगर डोमेन नेम ले लिया, मैंने डोमेन नेम ले लिया Jyoti Prakash dot O R G, लेकिन मुझे घर पे अपना खुद का DNS सर्वर नहीं चलाना, तो मैं कोई भी DNS सर्विस ले सकता हूँ, जैसे कि डिजिटल ओशन का मैंने ले लिया। तो उसमें क्या है कि मैं बता सकता हूँ कि चलो ये है मेरा वेब सर्वर, इसका आईपी एड्रेस ये है, ये मेरा डेटाबेस सर्वर, इसका आईपी एड्रेस ये है, ये सब मैंने उसमें भर दिया। फिर वो डिजिटल ओशन का जो सर्वर, जो DNS सर्वर इस सबको सर्व करेगा रिक्वेस्ट आने पे, उसका जो होस्ट नेम है ये मैंने मान लो गो डैडी को दे दिया डोमेन खरीदने के टाइम कि देखो ये है मेरा डोमेन, लेकिन कोई भी अगर पूछने के आए कि ये जो नेम है उसका आईपी एड्रेस क्या है, मेल किसको भेजना है, ये सब चीज़ों के लिए तुम्हारे पास आए, तुम बस उसको डिजिटल ओशन के तरफ पॉइंट कर देना, वहाँ पे मेरे सारे जो डिटेल के रिकॉर्ड्स हैं वो वहाँ पे पड़े हुए हैं। तो ये हो गया आपके टॉप लेवल डोमेन का थोड़ा सा डिस्कशन। और जैसे कि मैं थोड़ा सा बता रहा था आपको कि पहले भी हमने डिस्कस किया है कि अथॉरिटेटिव DNS सर्वर्स जो होते हैं वो इनके टेबल्स में होते हैं। जैसे कि ज्योति प्रकाश डॉट ओ आर जी में मैंने अगर बोल दिया उनको कि चलो डिजिटल ओशियन के सर्वर्स हैं जहाँ पे कि DNS के रिक्वेस्ट को फॉरवर्ड करें। आप चाहे तो घर पे भी अपना DNS सर्वर चला सकते हो और उनका जो होस्ट नेम है वो रजिस्ट्रार को बता सकते हो कि चलो कोई भी DNS का रिक्वेस्ट आए, ये है मैंने अथॉरिटेटिव DNS सर्वर्स, इनके पास आओ। और ये फिर ज़्यादा डिटेल्स में जानते हैं कि मेरे जो ये जो डोमेन है ज्योति प्रकाश डॉट ऑर्ग कौन मेल हैंडल करता है, जो डिफरेंट होस्ट का जो आईपी एड्रेस है, किसका एलियस क्या है क्या नहीं, वो सब कुछ वो हैंडल करेगा।
चलो यहाँ पे थोड़ा सा मैं एक लोकल DNS सर्वर के कॉन्सेप्ट को डिस्कस करना चाहता हूँ। बहुत सारे कंप्यूटर्स में आपके जो कॉन्फ़िगर हुआ पड़ा होगा, जो DNS सर्वर का एड्रेस, जो कंप्यूटर को कुछ भी अगर चाहिए तो वो एक DNS रिक्वेस्ट भेजेगा ना, तो वो रिक्वेस्ट पहले किसके पास जाएगा? वो हमेशा ये ज़रूरी नहीं है कि वो रूट DNS सर्वर के पास उसको भेजे, हालाँकि भेज सकता है। हम क्लास में या लैब में इसको बिल्कुल करके देखेंगे कि कैसे हम रूट सर्वर को पूछते हैं कि डॉट कॉम कौन हैंडल कर रहा है, फिर हम जाएँगे कि गूगल डॉट कॉम कौन हैंडल कर रहा है, फिर देखेंगे कि चलो mail dot Google dot com कौन हैंडल कर रहा है। ये हम, हम खुद ये कर सकते हैं, लेकिन ये करना मतलब बहुत ही मतलब इनकन्वीनियंट है। तो इसीलिए हम कोई एक ही सर्वर को पूछ लेते हैं कि चलो इसका आईपी क्या है तुम हमें बताओ। तो वो ज़्यादातर क्या होता है, लोग क्या करते हैं, जैसे मैं क्या करता हूँ कि दो आईपीज यूज़ करता हूँ, वो हो गया एट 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 और एक हो गया एट एट फोर फोर। ये दो जो है ये गूगल DNS के आईपी एड्रेसेस हैं, लेकिन ये कोई अथॉरिटेटिव DNS सर्वर्स है नहीं, ये कोई एक पर्टिकुलर डोमेन के DNS एक्टिविटी को मैनेज नहीं करते। यहाँ पे बस क्या होता है कि बहुत ही बड़े डेटाबेसेस हैं जो कि इंफॉर्मेशन को कैश करके रख सकते हैं और ये बहुत ही तेज चलते हैं। बहुत सारे रिक्वेस्ट, मिलियंस और billions of requests per second ये हैंडल कर सकते हैं। तो अगर हमको चाहिए, मान लीजिए kit dot A C dot in का हमें आईपी एड्रेस चाहिए, तो हम क्या करें, हमारे पास अगर वो आईपी एड्रेस है नहीं, हमने मान लो एक घंटे के अंदर वो वेबसाइट हम गए नहीं, तो जो भी हमारे पास आईपी एड्रेस पहले से पड़ा होता वो लैप्स कर गया होता। वो कैशिंग के टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे कि वो लैप्स क्यों करता है, कि वो पुराना क्यों होता है। लेकिन मान लीजिए अभी हमारे पास है नहीं, तो हम क्या करेंगे, एट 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 या नहीं तो एट एट फोर फोर किसी एक को एक DNS रिक्वेस्ट भेजेंगे, बोलेंगे कि और, और क्वेरी में डालेंगे कि हमको kit dot A C dot in का आईपी एड्रेस चाहिए। तो वो देखेगा कि अरे ये तो पहले बार कोई मुझे ये पूछ रहा है शायद, क्योंकि ये सुबह सुबह पूछ रहा है और रात भर किसी ने इसको खोला नहीं है। तो वो क्या करेगा, अपने तरफ से रूट के पास जाएगा, ए सी डॉट इन का निकाल के लाएगा, फिर वो किट का अलग से निकाल के लाके ये सब कुछ अपने आप वो करेगा, करके आपको kit dot A C dot in का आईपी एड्रेस देगा। बस आपको नहीं देगा, what it will also do is it will keep a copy, एक कॉपी अपने पास रख लेगा, क्योंकि मान लो सुबह हो गए और बहुत सारे बच्चे और भी हॉस्टल से kit dot A C dot in को जाने की कोशिश करेंगे, लेकिन उन सब के लिए फिर से एट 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 क्या करेगा, फिर से रूट के पास जाके ये सब नहीं करेगा। उसके पास ऑलरेडी एक कॉपी पड़ा हुआ है, उस कॉपी पे शायद ये लिखा है कि चलो this entry is valid for one hour. उसका हर कोई DNS रिकॉर्ड का एक टीटीएल होता है, टाइम टू लिव होता है। अगर ये अगर मान लीजिए तीन हज़ार छः सौ सेकेंड है, एक घंटे का है, तो एक घंटे तक ये माना जा सकता है कि ये आईपी चेंज नहीं होगा। तो एक घंटे तक ये आईपी एड्रेस एट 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 किसी को भी दे सकता है। तो ये जो जो नेम सर्वर्स होते हैं उसको हम लोकल DNS नेम सर्वर्स नहीं तो नॉन अथॉरिटेटिव DNS सर्वर्स बोलते हैं। इनका कोई अथॉरिटी नहीं होता, ये कोई हायरार्की को बिलोंग नहीं करते। वो जो पहले हायरार्की हमने देखा था कि ऊपर रूट हो गया, फिर टीएलडी हो गया, फिर अथॉरिटेटिव DNS सर्वर्स आ गए, वो तो अथॉरिटेटिव हायरार्की है, वो जो भी बोलते हैं वो सच होता है। यहाँ पे जो होता है ना, ये हमें हेल्प करने के लिए होता है ये लोकल DNS सर्वर्स कि हमें भेजो, हम तुम्हारे लिए सबको पूछ पाछ के काम करके तुमको आंसर दे देंगे, आंसर का एक कॉपी भी हमारे पास रख लेंगे, आगे से कोई आके अगर हमको पूछे तो हम उनको भी वो सेम आंसर जल्दी से प्रोवाइड कर सकें। यहाँ पे और एक एग्जाम्पल देखते हैं। ये हो गया इटरेटेड क्वेरी। ये इटरेटेड क्वेरी और recursive क्वेरी में क्या डिफरेंस है ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे एक होस्ट है ये, और ये जो होस्ट है ये इस होस्ट के साथ बात करना चाहता है, और ये होस्ट का जो आईपी एड्रेस है, सॉरी आईपी एड्रेस नहीं, जो होस्ट नेम है ये है ये Gaia dot C S dot U mass dot E D U, और इसका आईपी एड्रेस इस होस्ट को नहीं पता, तो उसको चाहिए। तो वो क्या करेगा, अपने लोकल DNS सर्वर को एक क्वेश्चन पूछेगा कि मुझे Gaia dot C S dot U mass dot E D U का आईपी एड्रेस निकाल के दो। अगर वो लोकल DNS सर्वर के पास अगर वो आईपी एड्रेस पहले से तैयार नहीं है, फ्रेश अगर उसके पास पड़ा नहीं है, तो वो क्या करेगा, रूट DNS सर्वर को जाके पूछेगा, बोलेगा कि डॉट ई डी यू कौन हैंडल करता है मुझे दो। तो वो क्या करेगा, चलो बोल देगा कि ये जो सारे नेम सर्वर्स हैं ये dot E D U handle करते हैं। तो वो क्या करेगा, फिर उनके पास जाएगा, कोई एक उनके पास है तो बहुत सारे जो कि dot E D U handle करते हैं, लेकिन वो किसी एक के पास ही जाएगा, बोलेगा कि चलो मुझे U mass dot E D U कौन हैंडल करता है मुझे, तो वो बोलेगा कि देखो ये जो है ये है authoritative DNS servers that handle U mass dot E D U. तो वो क्या करेगा, किसी एक के पास फिर से जाएगा और वो हो गया अथॉरिटेटिव DNS सर्वर्स हो गया आपका U mass dot E D U का। चलो बोलेगा कि मुझे Gaia dot C S dot U mass dot E D U का आईपी एड्रेस दे सकते हो, तो ये बोलेगा कि हाँ मेरे पास है, और ये लो उसका तुम आंसर, उसका तुम्हारे पास आईपी वो भेज देगा। ये उसको पूरा पूछेगा इस बार, Gaia dot C S dot U mass dot E D U, ठीक है, आईपी मिल गया। आईपी मिलने के बाद ये आईपी इसको दे देगा वापस, और वो फिर इसके साथ अभी डायरेक्टली बात कर सकता है क्योंकि उसके पास उसका आईपी एड्रेस है।
यहाँ पे ये देखना ज़रूरी है कि जो लोकल DNS सर्वर हो गया ना, ये इसने एक एक करके पहले रूट के पास गया, फिर वापस आया, फिर टीएलडी DNS सर्वर के पास गया, फिर वापस आया, फिर अथॉरिटेटिव DNS सर्वर के पास गया, फिर वापस आया। ये वो एक इटरेटेड तरीके से खुद कर रहा है। recursive अप्रोच में क्या होगा कि ये कंप्यूटर इसको पूछ देगा कि चलो मुझे Gaia dot C S dot U mass dot E D U का I P दो। फिर लोकल DNS सर्वर के पास अगर है नहीं तो वो रूट DNS सर्वर को पूरा पूछ लेगा कि मुझे ये जो ये जो पूरा चीज़ है इसका आईपी निकाल के दो, बस मुझे कि कुछ डॉट ई डी यू ऐसे अलग अलग से कुछ नहीं चाहिए, मुझे एक recursive क्वेरी करना है, मुझे पूरा का पूरा आईपी चाहिए। तो ये रूट DNS सर्वर क्या करेगा, इसको पता है ना, इसने देख लेगा कि यहाँ पे ई डी यू है, तो वो ई डी यू के पास जाएगा और बोलेगा कि ये पूरा इस चीज़ का आईपी चाहिए। फिर ये T L D D N S server क्या करेगा, देख लेगा कि अच्छा यू मैस का है तो चलो इसके पास जाएंगे, मुझे तो पता ही है कौन उसको हैंडल करता है, उसको जाके पूछेंगे कि पूरा इसका एड्रेस दो। तो इसके पास उसका एड्रेस है, ये कंप्यूटर का आईपी एड्रेस है उसके पास, वो वापस करेगा आईपी, फिर ये इसको वापस करेगा वो सेम आईपी, फिर ये इसको वापस करेगा वो सेम आईपी, फिर ये आईपी हमारे पास आ गया। तो ये recursive हो गया। इसमें इस सर्वर को इतना ज़्यादा काम करना नहीं पड़ा, बस इसने एक बार रूट को बोल दिया मुझे इसका पूरा आईपी चाहिए, मुझे निकाल के दो, और फिर वो रूट सर्वर फिर रिकर्सिवली फिर डेप्थ और डेप्थ में गया टीएलडी के पास, टीएलडी फिर गया अथॉरिटेटिव DNS सर्वर के पास, ऐसे होते होते फिर आईपी वापस आ गया। तो ये डिफरेंट है iterative वर्जन से, ये recursive क्वेरी हो गया। कुछ देर पहले मैं DNS इंफॉर्मेशन के कैश के बारे में बात कर रहा था कि देखो कोई अगर एक होस्ट नेम है उसका तुमने आईपी निकाल लिया तो वो बस एक टाइम के लिए यूज़ नहीं होना चाहिए, उसको तुम स्टोर करके रख सकते हो अपने कंप्यूटर में, अपने लोकल DNS सर्वर उसको रख सकता है। क्यों? क्योंकि ये जो आईपी एड्रेसेस होते हैं और होस्ट नेम के साथ उनका जो मैपिंग होता है वो इतने तेज़ी से, इतने फ्रिक्वेंटली वो चेंज नहीं होता। हर जो एंट्री होता है DNS, जो इन्फॉर्मेशन के जो एंट्रीज होते हैं DNS सर्वर में, वो सारे एंट्रीज के पास एक टीटीएल, एक टाइम टू लिव होता है, वो जो कि ये दिखाता है कि ये जो एंट्री है ये कितने टाइम तक सेफली अस्यूम कर सकते हो कि ये आईपी चेंज नहीं होगा। आम, और उस टाइम के बीच में अगर कोई आपको आके पूछे कि मुझे इस चीज़ का आईपी चाहिए, फिर से रूट, टीएलडी, ऑथोरिटेटिव इन जगहों को ना जाके वो जो कैश्ड वर्जन है, you can return that to your customers और your users.
बट ये हो सकता है कि जो कैश्ड एंट्रीज हैं वो भी आउट ऑफ डेट हो सकते हैं। तो इसीलिए जो DNS करता है वो बेस्ट एफर्ट लगा के देता है कि देखो ये है उसका आईपी। कोई 100% गारंटी नहीं होता है कि ये जो आईपी है ये करेक्ट है। ये हो सकता है कि अगर एक, एक एग्जांपल लेके अगर आपको मैं दिखाऊं कि मान लीजिए DNS सर्वर के पास एक इंफॉर्मेशन है कि ये है, अ, होस्ट 1, उसका आईपी 1 है और इसका जो टीटीएल है वो है 1 मिनट, और हमने इसको एक क्लाइंट को दे दिया एट टाइम 0, हमने इसको एक क्लाइंट को दिया, ठीक है, टाइम 0, और ये इसको यूज़ किया, इसको मिल गया आईपी 1, इसको मिला हुआ है। फिर और इसके पास जो ये जो रिकॉर्ड है, इसका जो टीटीएल है, इस ये मानेगा कि ये वैलिड है for 1 minute. Then some other client at time 30 seconds also gets the same IP. This client also thinks that this record is valid for 1 minute because this entire record is sent to the client. When the client gets it, it also gets the same 1 minute TTL value. So it will keep the IP for 1 minute. If some client comes at time 59 seconds, that also gets the same IP and a TTL of 1 minute. But after 1 minute, let's just say this record here is changed. Now it becomes host 1 IP 2, and the TTL is maintained at same 1 minute. It's not necessary to change it after 1 minute, but just making up an example here, right? You can change it after 1 minute, you may not change, but you know, when does it hurt is the example that I'm trying to show you. Now what will happen? This client here will have no issues because it got it at time t equal to 0 and the entry remained valid for entire 1 minute. After 1 minute, it will not use this entry. It will ask for the IP again and get the fresh IP, IP2. This client here, which got the IP 1 at time t equal to 30 seconds, will have the old IP for 30 more seconds. So वो 30 सेकंड के लिए और वो पुराना आईपी यूज करके बैठेगा, जो कि बहुत कोई इतना ये नहीं है कि कुछ गलत हो जाएगा या ऐसा कुछ हो जाएगा, मे बी उसका वो सर्विस काम नहीं आएगा ठीक से, ये भी हो सकता है। लेकिन लोग बहुत, आ, सोच के आईपी चेंज करते हैं, पुराना आईपी जल्दी से बंद नहीं कर देते, उसको भी चालू रखते हैं, नए आईपी को भी चालू रखते हैं कुछ टाइम तक, जब तक कि सारा ट्रैफिक नए आईपी पे ना आ जाए, फिर only then they close the old IP. So, so people are very clever that way, but still. And ये जो क्लाइंट हो गया जो T fifty nine, fifty nine seconds में उसको आईपी 1 मिला था, वो लगभग एक मिनट के लिए पूरा गलत आईपी यूज करेगा।
चलिए अभी हम देखेंगे कि जो DNS जो जो इंफॉर्मेशन होता है वो हमको पता है कि वो DNS सर्वर्स के पास सेव होके रहता है, लेकिन वो DNS सर्वर्स उसको कैसे सजा के रखते हैं, कौन से स्ट्रक्चर में रखते हैं, वो देखना थोड़ा ज़रूरी है। तो जो डीएनएस DNS रिकॉर्ड्स होते हैं उसको DNS सर्वर्स में रिसोर्स रिकॉर्ड्स में रखते हैं। जो रिसोर्स रिकॉर्ड होता है उसमें एक नेम होता है, वैल्यू होता है, टाइप होता है, फिर टीटीएल होता है। तो चलिए देखते हैं कि different types of DNS records क्या है। एक हो गया आपका टाइप ए रिकॉर्ड। कि टाइप ए रिकॉर्ड का काम यह है कि अगर नेम में एक होस्ट नेम है तो वैल्यू में उसका आईपी एड्रेस होगा। तो अगर कोई भी चीज का अगर आपको आईपी एड्रेस चाहिए तो आप उसका ए रिकॉर्ड, ये जो ए रिकॉर्ड हो गया, ये आप ऑब्टेन करने की कोशिश करोगे। So if I want the IP address of www.google.com, so जो DNS query होगा इसमें मैं बोलूंगा मुझे www.google.com का ए रिकॉर्ड चाहिए। पहले मैंने आपको भी बताया था कि जो जो TLD के जो DNS सर्वर्स होते हैं, मान लीजिए डॉट कॉम का जो DNS सर्वर है वो फिर आपको फिर से रीडायरेक्ट कराता है, बोलता है कि देखो google.com के जो DNS सर्वर्स हैं जो कि हैंडल करते हैं वो यहाँ पे है, ये है उनके होस्ट नेम्स, उनको जाके पूछो। तो वो जो रिकॉर्ड उसने स्टोर कर रखा होगा TLD DNS server में जो स्टोर करके रखा होगा वो NS रिकॉर्ड्स में स्टोर करके रखा होगा उसने, ठीक है। NS records, name server records में वो स्टोर करके रखते हैं। उसमें होगा डोमेन डॉट कॉम, मतलब गूगल डॉट कॉम हो सकता है, और जो वैल्यू होता है वो होस्ट नेम होता है जो गूगल डॉट कॉम का अथॉरिटेटिव DNS सर्वर है। वो आपको उसका आईपी एड्रेस नहीं देगा। उसका आईपी एड्रेस निकालने के लिए फिर से आपको अलग से क्वेरी करना पड़े। ज़्यादातर वो सेम TLD DNS server के अंदर ही वो अथॉरिटेटिव DNS सर्वर का जो होस्ट नेम है उसका भी ए रिकॉर्ड उसमें पड़ा होता है। ए रिकॉर्ड का मतलब क्या हो गया कि मान लो आपने पूछा कि मुझे गूगल डॉट कॉम का DNS सर्वर चाहिए, तो आप डॉट कॉम वाले के पास जाओगे, उसके पास क्या पड़ा होगा कि चलो गूगल डॉट कॉम वैल्यू हो गया नेम सर्वर वन, ये बस एग्जाम्पल है, ऐसा गूगल का है, ये मैं ये मैं नहीं बोल रहा। फिर टाइप में हो गया NS, और टीटीएल में मान लो हो गया three six zero zero seconds ठीक है? तो इसका मतलब क्या है? कोई अगर आके पूछे कि डॉट कॉम डॉट कॉम सुनो, तुम डॉट कॉम के T L D D N S server हो, मुझे बस ये बताओ कि गूगल डॉट कॉम का जो अथॉरिटेटिव DNS सर्वर है वो कौन है? तो वो क्या करेगा, जाएगा देखेगा, अरे मेरे पास तो इसका NS रिकॉर्ड पड़ा हुआ है गूगल डॉट कॉम का, अच्छा मैच हो गया, चलो लो ये है N S one dot Google dot com जो है ये है गूगल डॉट कॉम का अथॉरिटेटिव DNS सर्वर। लेकिन हम इसको लेके क्या करें, ये तो एक होस्ट नेम है, ये तो कोई आईपी एड्रेस है नहीं कि हम उसके पास डायरेक्टली चले जाएं। तो ज़्यादातर क्या होता है, वो सेम DNS सर्वर के अंदर, यानी कि जो डॉट कॉम का जो, जो टीएलडी DNS सर्वर है, जिसके पास ये गूगल के अथॉरिटेटिव DNS सर्वर का होस्ट नेम पड़ा हुआ है, उसी के पास ही ऐसा भी एक रिकॉर्ड हो सकता है कि N S one dot Google dot com, इसका वैल्यू मान लो वो दे देगा twenty two, thirty three, forty four, मैं ऐसे एक वैल्यू बना रहा हूँ 55, और ये हो गया ए रिकॉर्ड, ठीक है, 3600 सेकंड। इसका क्या मतलब हो गया कि देखो वो तुमको ये बताने की कोशिश कर रहा है कि गूगल डॉट कॉम का जो नेम सर्वर है, जो अथॉरिटेटिव नेम सर्वर है, वो N S one dot Google dot com है, लेकिन N S one dot Google dot com जानने के लिए तुमको कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, मेरे पास उसका ए रिकॉर्ड है, और ए रिकॉर्ड का काम क्या है, तुमको उसका आईपी एड्रेस भी वो बता देगा। होता है कभी-कभी नहीं होता है तो अलग से जाके तुमको पूछना पड़ेगा किसी को, लेकिन इन्हीं के पास ही ज्यादातर तुमको मिल जाएगा, ए रिकॉर्ड उसका मिल जाएगा। तो ये हो गया काम NS रिकॉर्ड का। ये CNAME रिकॉर्ड का काम क्या होता है, ये जानना बहुत जरूरी है। देखो हमेशा ये जरूरी नहीं है कि अगर तुमने कोई होस्ट नेम दे दिया उसका जो आईपी एड्रेस है वो तुमको मिल जाएगा डायरेक्टली, उसका हमेशा एक ए रिकॉर्ड मिलेगा ये कोई जरूरी नहीं है। उसका CNAME रिकॉर्ड भी हो सकता है। CNAME रिकॉर्ड का मतलब क्या है, उसका जो रियल नेम है वो क्या है, उसका जो कैनोनिकल नेम है वो क्या है। मतलब ये यहां पे देखो, ये जो I B M dot com है ना, ये, ये मान लो एक एलियस हो सकता है, ये बस एक से बाहर दिखाने के लिए एक नाम हो सकता है, उसका जो असली नाम है वो ये हो सकता है। ऐसा क्यों करते हैं? बहुत सारे कारणों के लिए करते हैं। एक हो गया तुम्हारा कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क CDN, ये कैसे काम करते हैं?
अगर मैं I B M dot com को खोलने की कोशिश करूँ इंडिया में, अगर इंडिया के आसपास कोई अगर एक सर्वर है तो मुझे उस सर्वर का आईपी एड्रेस मिलना चाहिए, है कि नहीं मिलना चाहिए। अगर मैं ये यूएस में खोल रहा हूं तो मुझे यूएस के आसपास का कोई एक आईपी एड्रेस मिलना चाहिए। तो सीडीएन्स को ऐसे ही काम करता है। सीडीएन्स का मतलब है कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क्स। तो I B M dot com के अंदर मान लो बहुत सारे पिक्चर्स हैं, ऑडियोज हैं, वीडियोज हैं, जो कि स्टैटिक कंटेंट है, चेंज नहीं होता, तो वो इंडिया के पास से आए कि यूएस के पास से जाए, बस ये फर्क पड़ना चाहिए कि इंडिया के पास के लोग जब खोल रहे हैं तो इंडिया में जो सर्वर है उससे वो पिक्चर्स, ऑडियोज और वीडियोज वहां से सर्व हो। अगर यूएस के पास से कोई अगर उसको खोल रहा तो वहां से वो सर्व हो। तो इसीलिए CNAME यूज, तो I B M dot com का कोई आईपी एड्रेस हम एक बना के नहीं देंगे, हम बोलेंगे कि देखो ये इंडिया से रिक्वेस्ट आ रहा है तो चलो, आम, इसका जो असली नेम है हम अभी इसका खुलासा करने वाले हैं, ये है इन डॉट सर्वर जो भी है बैकअप डॉट ऐसे, मतलब एक बना के बता रहा हूं, तो ये है उसका नाम। अब तुम जाओ, ये जो पूरा चीज यहां से यहां तक का है इसका तुम ए रिकॉर्ड निकालो, इसका ए रिकॉर्ड निकालो, उसका आईपी तुमको मिल जाएगा। उस आईपी को तुम मान के चलो कि वो W W W dot I B M dot com का आईपी एड्रेस है। तो I B M dot com असली में कोई नाम है ही नहीं, उसका रियल नेम जो हो सकता है वो चेंज हो सकता है डिपेंडिंग ऑन डिफरेंट सिचुएशंस, कहाँ से एक्सेस आ रहा है, क्या हो रहा है, वो कंप्लीटली डिपेंड करता है उनके मैनेजमेंट के ऊपर। लेकिन एक बार हम उसका असली नाम पता चल गया, फिर उसका हम ए रिकॉर्ड निकालेंगे जो कि हमको उसका आईपी एड्रेस देगा। तो I B M dot com का एक अलग से कोई ए रिकॉर्ड है नहीं, उसका तुमको CNAME रिकॉर्ड मिलेगा जो कि तुमको उसका असली नाम बताएगा। जो फाइनल रिकॉर्ड है वो हम देखेंगे। और बिफोर I forget, और एक टाइप ऑफ रिकॉर्ड्स होते हैं वो कि हो गए ए ए ए ए रिकॉर्ड्स। ये जो ए रिकॉर्ड्स होते हैं वो I P V four addresses देते हैं, और जो ए ए ए ए रिकॉर्ड्स होते हैं वो I P V six records देते हैं। तो आपको अगर I P V six address चाहिए, अगर उनके पास है तो you can ask for the A A A A records for that, नहीं तो just okay with I P V four records. ये ए रिकॉर्ड्स तो होते ही हैं, मतलब जिसके पास है वो आपको दे देगा। The final kinds of records we will see are the M X records. पहले भी मैंने थोड़ा सा आपको बताया था कि आपको अगर मेल भेजना है कि मान लो ये J P at the rate I B M dot com, पता नहीं ऐसा कोई ईमेल एड्रेस है कि नहीं, मत भेजना ईमेल, ये मेरा कोई ईमेल एड्रेस खुद का नहीं है, बस मैं एग्जाम्पल करके बता रहा हूँ। J P at the rate I B M dot com आपको अगर मेल भेजना है तो क्या होगा, कैसे भेजोगे, मेल किसके पास जाएगा, ये जेपी कौन है क्या पता हमें, लेकिन ये I B M dot com हमको यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है, I B M dot com ये एक डोमेन नेम है, ये हमको दिख रहा है।
हमको क्या करना है इसमें, हम I B M dot com के पास जाएंगे। पहले तो मतलब पता नहीं किसके पास जाएंगे, रूट के पास जा सकते हैं, बोलेंगे कॉम कौन हैंडल कर रहा है, कॉम बोलेगा, कॉम के पास गए तो कॉम बोलेगा कि आई बी एम ये हैंडल कर रहा है। जब वो आई बी एम के अथॉरिटेटिव DNS सर्वर के पास जाके पहुंच गए, उसके पास हम देखेंगे कि उसके पास कोई MX mail exchanger records है कि नहीं। कोई अगर MX रिकॉर्ड अगर हमको मिल गया, MX रिकॉर्ड में क्या होगा, ऐसा लिखा हो सकता है उसके अंदर, देखो ये हो सकता है I B M dot com, क्योंकि ये इसके साथ मैच करना बहुत ज़रूरी है, ये इसके साथ मैच करना बहुत ज़रूरी है। ये हो सकता है कि चलो मैं बोल सकता हूँ कि mail dot I B M dot com, ठीक है, टाइप है MX, T T L मान लो मैंने दे दिया है इसका आ, पूरा एक दिन का eight six four zero zero seconds. इसका मतलब क्या हुआ कि मतलब ये जो मशीन है mail dot I B M dot com, ये सारे ईमेल्स लेगा I B M dot com के लिए, लेकिन ये तो एक होस्ट नेम हो गया, ये तो कोई आईपी एड्रेस है नहीं। तो उसी मशीन के नीचे ही, उसी उसी DNS सर्वर के नीचे कहीं पे एक रिकॉर्ड पड़ा होगा जो कि ऐसे होगा mail dot I B M dot com, उसका आईपी होगा, मान लो one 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 two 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 फिर one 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 dot one zero one, ऐसा कुछ मैंने बना दिया, और ये ए रिकॉर्ड होगा, और इसका मतलब मान लो एक सिक्स फोर जीरो जीरो एक दिन का मैंने टी टी एल दे दिया। हम क्या करेंगे, ये है होस्ट नेम जो कि मेल हैंडल कर रहा है, और वो ये भी तुमको वापस कर देगा। चलो ये जो हम भी तुमको ये बता रहे हैं अथॉरिटेटिवली, अथॉरिटी है हमारे पास बताने के लिए कि mail dot I B M dot com जो है इसका ये है आईपी एड्रेस। ये आईपी एड्रेस अगर हमको मिल गया तो फिर हम मेल प्रोटोकॉल, एसएमटीपी या जो भी प्रोटोकॉल यूज करता है उसको यूज करके हम मेल भेज सकते हैं। तो ये हो गया MX रिकॉर्ड का काम। चलो अभी जल्दी से थोड़ा सा हम एक जो DNS के जो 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 प्रोटोकॉल है आ, उसका एक स्ट्रक्चर होता है, है ना। हमको पता है कि DNS protocol में हम क्वेरी भेजते हैं और रिप्लाईज भी हमारे पास आता है। तो वो जो क्वेरी और रिप्लाई मैसेजेस के जो स्ट्रक्चर्स हैं वो सेम होता है, उसका फॉर्मेट सेम होता है। जब वायर शार्क में हम ये करके देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो स्ट्रक्चर है वो सेम है। तो उसमें एक आइडेंटिफिकेशन होता है। ये आइडेंटिफिकेशन की ज़रूरत क्या है कि ये यूडीपी यूज़ करता है, कोई कनेक्शन तो होता नहीं है यूजुअली। तो एक आइडेंटिफिकेशन नंबर जो कि क्वेरी में है, अगर रिप्लाई में वो सेम नंबर है तो मैच करके देख सकते हो कि चलो ये जो रिप्लाई आया है ये ये क्वेरी का रिप्लाई है।
फ्लैग्स हो सकता है जिसमें कि ये बता सकते हैं कि चलो ये ये क्वेरी वाला पैकेट है कि रिप्लाई वाला पैकेट है। अगर रिप्लाई है तो ये रिप्लाई अथॉरिटेटिव है कि नहीं, तो ये जो अलग अलग चीज़ें हैं ये तुम फ्लैग्स में बता सकते हो। फिर ये क्वेश्चंस जो होता है, यहाँ पे जो होता है ना, ये तुमको बताएगा कि कितने क्वेश्चंस हैं पैकेट में, ये तुमको बताएगा कि कितने आंसर्स हैं, कितने आंसर रिसोर्स रिकॉर्ड्स हैं, क्योंकि क्वेरी और रिप्लाई का जो स्ट्रक्चर है वो तो सेम होता है, तो इसीलिए ये सारे चीज़ें वो पैकेट के अंदर होते हैं। मतलब क्वेश्चंस अगर आप पूछ रहे हैं, क्वेरी अगर है तो इसमें आंसर तो होगा नहीं, तो ये जो होगा ये ज़ीरो होगा। क्वेश्चंस जो होंगे, आपने कितने क्वेश्चंस पूछे हैं, एक क्वेश्चन पूछा होगा कि इसका आईपी क्या है, मतलब ज़्यादा भी पूछ सकते हैं, लेकिन मान लो इसका वैल्यू वन है। अथॉरिटेटिव DNS सर्वर्स ने कितने आंसर्स प्रोवाइड किए हैं, ये तो क्वेरी में इसका वैल्यू हो जाएगा ज़ीरो, रिप्लाई में इसका ज़्यादा वैल्यू हो सकता है। और अगर DNS सर्वर्स ने कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन आपको देने की कोशिश की है ताकि आ, आ, उनको अगर लगे कि ये जो इन्फॉर्मेशन है ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको काम में आएगा, वो पैटर्न देख के पता लगाता है, तो वो इन्फॉर्मेशन वो इसमें डाल सकता है। क्वेरी मैसेज में ये इसका वैल्यू ज़ीरो हो सकता है और, और रिप्लाई में इसका वैल्यू ज़ीरो से ज़्यादा हो सकता है। बस क्वेरी में बस क्वेश्चंस होते हैं, ये answers authority additional resource records होते नहीं है। चलो जो क्वेश्चंस हैं तो वो क्वेश्चन तो बस बस एक क्वेश्चन है बोल देने से, क्वेश्चन में है क्या वो भी तो होना ज़रूरी है, तो यहाँ पे आ सकता है। ये यहाँ पे आपको पता चले, चलो ये हमको W W W dot Google dot com का ए रिकॉर्ड हमको चाहिए, मतलब इसका हमको आईपी एड्रेस चाहिए, ये तुम क्वेरी में डाल सकते हो। तो ये क्वेश्चन का डिस्क्रिप्शन हो गया उसके अंदर। जब जब रिप्लाई मैसेज में आएगा वापस तो फिर आंसर्स में होगा, अगर इसका आईपी एड्रेस हमें मिल गया तो होगा कि W W W dot Google dot com का आईपी एड्रेस है ये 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 ये। अगर वो एक अथॉरिटेटिव DNS सर्वर को तुमने पूछा है, उसका अगर आंसर आया है तो उसका आंसर इधर भी आएगा। अगर इसने कुछ एक एडिशनल इंफॉर्मेशन भी दिया है तुम्हें, जो कि उसको लगा कि चलो ये इंफॉर्मेशन तुम वैसे भी मांगने वाले हो, इसके बाद हमने पैटर्न से देखा है ज़्यादातर लोग ऐसे करते हैं, तो हम तुमको ये पहले से बता के रखते हैं, उस वो भी यहाँ पे हो सकता है।